हेलो बच्चों, मैं दीपेंद्र सिंह आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Radhey Study Hub में स्वागत करता हूँ। इस छुट्टी के दिनों में विद्यालय जब बंद चल रहा है तो ऑनलाइन क्लासें ही आपके लिए केवल एक माध्यम है पढ़ने का, तो इसलिए इस ऑनलाइन क्लासों का आप रेगुलर लाभ उठाएँ और <clears throat> अपनी पढ़ाई को और भी बेहतर बनाएँ। ठीक है, लगातार जो बच्चे बने रहेंगे दो तीन महीने में मैथ का जो फर्स्ट ईयर में है उनके लिए बढ़िया मौका है कि अभी दो तीन छुट्टियों में ही अपनी पूरी सिलेबस कंप्लीट कर लें धीरे धीरे। वैसे उम्मीद है सोमवार से विद्यालय ओपन हो जाएंगे ट्वेंटी थ्री जनवरी, ट्वेंटी फोर जनवरी से, लेकिन फिर भी आप अपनी तैयारी को निरंतर कार्यरत रखेंगे। अगर विद्यालय किसी कारण बंद भी होते हैं तब भी अपनी पढ़ाई को निरंतर बनाए रखेंगे। वीडियो अगर आपको पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर दिया करें, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को शेयर करें। जिन बच्चों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को दबा दें, जिससे क्या हो कि जब भी हम कोई नया वीडियो डालें तो आपके पास नोटिफिकेशन तुरंत पहुंचे और आप उसका लाभ उठाएं। सबसे पहला मोस्ट इंपॉर्टेंट, सबसे ज़रूरी काम जो क्या करें कि जो बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं, वो ऑनलाइन पढ़ाई कर रहे हैं, वो उसका एक फेयर वर्क ज़रूर करें, मतलब लिख के पढ़ाई करें, क्योंकि लिखने का एक ऐसा माध्यम होता है कि जब आप लिखते हैं तो आपका पूरा कंसंट्रेशन उस पर होता है और समझ में बहुत अच्छे से आता है। तो इसलिए आप सभी लोग क्या करें, हमारे साथ बने रहें और जो बच्चे वीडियो देखते हैं वो कमेंट्स ज़रूर किया कि करें कि आपको वीडियो कैसा लग रहा है, ठीक है, आपको क्या समस्या हो रही है। तो जिससे क्या होता है, जब आप कमेंट्स करते हैं, लाइक करते हैं, तो क्या होता है कि और मोटिवेशन हमें मिलता है, जिससे हम ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो बनाने की इच्छा होती है। ठीक है, तो आज हम लोग पढ़ेंगे क्लास ट्वेल्थ के, इस वीडियो में पढ़ेंगे क्लास ट्वेल्थ के प्रतीलोम त्रिकोणमिति फलन, एक्सरसाइज एनसीईआरटी की बुक से 2.1 एक्सरसाइज। देखिए प्रश्नावली 2.1 आपसे कह रहा है कि निर्देश में प्रश्न संख्या 1 से 10 तक निम्नलिखित प्रश्नों के मुख्य मान ज्ञात कीजिए। तो इनके आपको निकालना है मुख्य मान। तो देखिए मुख्य मान आप लोग कैसे निकालेंगे, जैसे इसका मुख्य मान निकालेंगे साइन इनवर्स। फार्मूले उम्मीद करते हैं आप सभी ने कंप्लीट कर लिए होंगे दो लेक्चर के, उनको जरूर पढ़ लें अगर जिन बच्चों ने नहीं पढ़ा है, क्योंकि उनके बिना आपको ये समझ में नहीं आने वाला। तो साइन इनवर्स इसका जब करेंगे तो आपने पढ़ा है कि जब इसका करते हैं तो साइन इनवर्स माइनस थीटा होता है। आपको फार्मूला पढ़ाया था साइन इनवर्स माइनस एक्स बराबर माइनस के साइन इनवर्स एक्स, प्रूफ भी किया था। तो ये माइनस का हो जाएगा वन अपॉइंट टू, और वन अपॉइंट टू जो होता है वो साइन कितने का मान होता है, ये होता है साइन तीस का मान, तीस का मतलब पाई बाई सिक्स। साइन से साइन कैंसिल, साइन से साइन इनवर्स कैंसिल, तो ये बचेगा माइनस के पाई बाई सिक्स, और ये आपका आ गया आंसर। इसके बाद इसमें देखिए ये दे रहा है कॉस, तो कॉस इनवर्स, ये कॉस होता है पाई बाई सिक्स का मान, तीस का मान मतलब पाई बाई सिक्स, कॉस से कॉस कैंसिल हो जाएगा पाई बाई सिक्स, तो इसका भी आ गया ये आंसर। इसके बाद थर्ड नंबर पे पहुंचते हैं तो कॉसेक पढ़ते हैं, तो कॉसेक इनवर्स ये किसका मान है, ये है कॉसेक तीस का, तीस का मतलब पाई बाई सिक्स, कॉसेक से कॉसेक कट गया, आ जाएगा पाई बाई सिक्स के। इसके बाद इसमें टेन में बात करते हैं इसके बाद देखिए इसकी बात करते हैं tan inverse minus root three, तो इसकी बात करते हैं तो इसमें जब करेंगे तो देखो टेन इनवर्स माइनस एक्स भी पड़ा है साइन की तरीके कि होता है माइनस के टेन इनवर्स एक्स, एक्स की जगह पे दे रहा है रूट थ्री, तो इसको सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा टेन इनवर्स और ये होता है टेन कितने का मान, पाई बाई साठ का मान, साठ का मतलब पाई बाई थ्री, टेन से टेन कैंसिल हो जाएगा, बचेगा माइनस के पाई बाई थ्री, ये इसका फोर्थ का आंसर आ गया। फिफ्थ नंबर देखते हैं हम लोग, दे रहा है टेन इनवर्स माइनस के एक बटे कॉस इनवर्स माइनस एक बटे दो, तो कॉस इनवर्स माइनस एक्स फार्मूले में बताया था कि होता है pi minus cos inverse x, x की जगह पे दे रहा है एक बटे दो, तो पाई माइनस या ये एक बटे दो जो होता है वो किसका मान होता है, पाई बाई थ्री का, मतलब साठ का मान होता है, तो इसकी जगह डायरेक्ट आप लिख सकते हैं पाई बाई थ्री, साठ मतलब पाई बाई थ्री, पाई का मान एक सौ अस्सी, तीन से भाग देंगे कितना बचेगा, साठ बचेगा, तो ये साठ का हो जाएगा। तीन इसमें एलसीएम लेंगे, तीन का इधर गुणा होगा थ्री पाई माइनस पाई, तीन में एक जाएगा बचेंगे दो, तो टू पाई बाई थ्री ये इसका आंसर हो गया। इसके बाद बात करते हैं इसमें दे रहा है टेन इनवर्स माइनस थीटा, तो टेन इनवर्स माइनस थीटा का होता है माइनस के टेन इनवर्स एक्स, एक्स की जगह पे दे रहा है वन, तो माइनस के टेन इनवर्स इस वन की जगह पे रख देंगे कितना, टेन पाई बाई फोर, या आप डायरेक्ट लिख सकते हैं टेन इनवर्स वन का मान जो होता है वो होता है पाई बाई फोर का। तो देखिए seven number question, seven number में दे रहा है sec inverse two upon root three, इसका मतलब होता है सेक इनवर्स ये जो है वो कितने का मान है, सेक तीस का, तीस का मतलब पाई बाई सिक्स के, सिक्स से सिक्स कैंसिल, बचेगा कितना, पाई बाई सिक्स बचेगा। ऐसे इसको आठ नंबर को करेंगे cot inverse root three, cot root three cot कितने का मान होता है, पाई बाई सिक्स का मान होता है, मतलब तीस का, तो कॉट से कॉट कैंसिल क्या आ जाएगा, पाई बाई सिक्स आ जाएगा। इसके बाद देखिए nine number question, nine number question में कह रहा है कॉस इनवर्स माइनस के वन अपॉन रूट थ्री, तो कॉस इनवर्स माइनस एक्स होता है pi minus cos inverse x, तो कॉस इनवर्स एक्स की यहाँ पे दे रहा है वन अपॉन रूट टू के। अब इसके बाद देखिए pi minus root two cot कितने का, कॉस कितने का मान होता है, कॉस होता है वो पाई बाई फोर का, फोर इसमें एलसीएम लेंगे हम लोग, चार का इधर गुणा करेंगे फोर पाई माइनस पाई के, तो चार में एक जाएगा बचेगा थ्री पाई बाई फोर के। इसके बाद इसमें बात करें कॉसेक इनवर्स माइनस थीटा, तो कॉसेक इनवर्स माइनस एक्स होता है माइनस के कॉसेक इनवर्स एक्स, तो माइनस के कॉसेक इनवर्स एक्स की जगह पे दे रहा है रूट टू आपको, और रूट टू जो होता है वो कॉसेक कितने का मान होता है, पाई बाई फोर का, तो ये आ जाएगा आपका माइनस के पाई बाई फोर। तो इस प्रकार क्वेश्चन नंबर टेन तक आपने पढ़ लिए। देखिए आगे कह रहा है निर्देश में कि प्रश्न संख्या 11 से 12 तक निम्नलिखित प्रश्नों के मान ज्ञात कीजिए। तो 11 और 12 में तो आपको मान निकालना है, तो देखो इसका मान निकालेंगे। Tan inverse one, one tan कितने का मान होता है, तो इसको तो ऐसे ही चाहे बना रहने दो, ये होता है पाई बाई फोर का मान, plus cos inverse minus x पढ़ा है आपने कि pi minus cos inverse x होता है, एक्स की जगह पे दे रहा है एक बटे दो। साइन इनवर्स माइनस एक्स होता है माइनस के साइन इनवर्स एक्स, एक्स की जगह पे एक बटे दो।
ये हो गया pi by four plus pi minus cos inverse एक बटे दो, एक बटे दो होता है कॉस साठ का मान, साठ का मतलब पाई बाई थ्री के। ये एक बटे दो होता है साइन तीस का मान, तीस का मतलब क्या हो जाएगा, तीस का मतलब हो गया पाई बाई सिक्स। पूरे में नीचे एलसीएम लेंगे ट्वेल्व, चार से डिवाइड करेंगे तीन बार जाएगा, तीन का इसमें गुणा करेंगे थ्री पाई प्लस इसके नीचे कुछ नहीं तो बारह के इसमें गुणा हो जाएगा, या वन मानेंगे, वन को डिवाइड करेंगे, वन से डिवाइड करेंगे ट्वेल्व में तो ट्वेल्व बार जाएगा, बारह बार बारह की इसमें गुणा कर देंगे बारह पाई, तीन से डिवाइड करेंगे चार बार, चार का इसमें गुणा करेंगे चार पाई, माइनस छः से डिवाइड करेंगे दो बार, दो का इसमें गुणा करेंगे टू पाई, बारह तीन पंद्रह, पंद्रह में ये छः जाएंगे बचेगा नौ, तो नाइन पाई बाई ट्वेल्व, तीन से डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा थ्री पाई और नीचे आ जाएगा तीन चौको बारह, यही आपका आंसर हो गया थ्री पाई बाई फोर। इसी प्रकार देखो इसको करते हैं, जब इसको करेंगे कॉस इनवर्स एक बटे दो, एक बटे दो होता है कॉस साठ का मान, साठ का मतलब pi by three plus two into sine inverse एक बटे दो, एक बटे दो होता है वो होता है साइन तीस का मान, तीस का मतलब पाई बाई सिक्स, दो से डिवाइड करेंगे तीन बार जाएगा, pi by three plus pi by three हो जाएगा कितना, दोनों के हर समान है तो अंश जुड़ जाएंगे तो पाई और पाई हो जाएगा टू पाई बाई थ्री, ये हो गया इसका। इसके बाद देखिए थर्ड नंबर क्वेश्चन में आपसे कह रहा है कि आपको ऑप्शन दे रहा है कि साइन इनवर्स यक्स बराबर वाई हो तो निम्न में से बताइए क्या सत्य है। तो आपको पता है कि लिखेंगे हम जानते हैं, हम जानते हैं कि जो साइन इनवर्स एक्स का मान होता है वो माइनस के पाई बाई फोर से लेके प्लस के पाई बाई फोर तक होता है, सॉरी माइनस के पाई बाई टू से लेकर प्लस के पाई बाई टू तक होता है। और साइन इनवर्स एक्स बराबर है वाई के, तो यहाँ पे हम वाई लिख सकते हैं, तो पाई बाई माइनस के pi by two y is equal greater than pi by two plus के। देखो ऑप्शन आपको कौन सा सही दिख रहा है, तो ऑप्शन नंबर आपको दिख रहा है कि बी नंबर ऑप्शन सही है, तो बी नंबर ऑप्शन आपका करेक्ट हो गया। फोर्टीन नंबर में कह रहा है कि इस ये किसके बराबर है, तो इसका मान निकालना है। तो देखो टेन इनवर्स एक्स बराबर होता है, है ये हो जाएगा रूट थ्री, मतलब रूट थ्री टेन कितने का मान है, टेन साठ का, और साठ का मतलब पाई बाई थ्री होता है, minus sec inverse minus x, sec inverse minus x होता है माइनस के pi minus sec inverse x, तो सेक इनवर्स एक्स की जगह पे रख देंगे टू, तो पाई बाई थ्री माइनस का अंदर गुणा करेंगे ये माइनस का हो जाएगा, माइनस माइनस ये प्लस का हो जाएगा, सेक इनवर्स टू, टू होता है साठ का मान, साठ का मतलब pi by three, pi by three pi by three जुड़ जाएगा, हो जाएगा two pi by three minus के पाई, एलसीएम लेंगे थ्री एलसीएम आएगा तो टू पाई माइनस थ्री का इसमें गुणा कर देंगे आ जाएगा थ्री पाई बराबर आ गया माइनस के पाई बाई थ्री, ये इसका आंसर आ गया माइनस के पाई बाई थ्री। तो इस प्रकार जो प्रश्नावली आपकी जो थी टू पॉइंट वन एनसीईआरटी की बुक से वो आपकी कंप्लीट हो गई।